नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। दाखिल खारिज बंटाधार करने में लगे प्रदेश के ये 60 प्रखंड। अब सरकारी धन दबाने वालों पर सरकार कसेगा शिकंजा। चौबीसवें सब जूनियर, जूनियर एवं सीनियर सकाय राष्ट्रीय प्रतियोगिता में बिहार ने जीते छह पदक। तेरह जनवरी को बिहार में यहां लग रहा रोजगार मेला। भारतीय टीम के इस खिलाड़ी ने एम एस धोनी की सलाह को बताया जीत का महामंत्र। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। दाखिल खारिज बंटाधार करने में लगे प्रदेश के ये 60 प्रखंड। बिहार सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के स्तर से जारी किए गए रैंकिंग के अनुसार बिहार के 60 अंचल में दाखिल खारिज का प्रदर्शन बेहद खराब पाया गया है। बता दें कि दिसंबर 2023 में आठ मुख्य बिंदुओं पर सभी अंचलों के कार्यों का मूल्यांकन करने के बाद राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के स्तर से रैंकिंग जारी की गई है, जिसके अनुसार बिहार के 45 अंचल ऐसे हैं जिसमें दाखिल खारिज के निष्पादन की रेट 50 प्रतिशत या इससे कम है। मालूम हो कि बिहार के सभी ब्लॉक में अब तक दाखिल खारिज से जुड़े एक करोड़ बीस लाख सैंतीस हजार आवेदन आए हैं, जिनमें सड़सठ लाख छब्बीस हजार का ही निष्पादन हो पाया है। बता दें कि विभाग की समीक्षा में यह सामने आया है कि 130 ब्लॉक ऐसे हैं जिन्होंने पहले बिना किसी ठोस कारण के दाखिल खारिज के आवेदन को निरस्त कर दिया और फिर इसे स्वीकृत कर लिए। BPSC ने Assistant Professor का जारी किया रिजल्ट। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा Assistant Professor Computer Science परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जिसमें कुल 202 उम्मीदवारों को सफल घोषित किया गया है। बता दें कि इस परीक्षा के interview में कुल चार सौ उनतालीस उम्मीदवारों के द्वारा भाग लिया गया था। ऐसे में जो भी उम्मीदवार इस परीक्षा में शामिल हुए थे वो आयोग की वेबसाइट W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर अपने रोल नंबर और जन्म तिथि की मदद से अपना marksheet download कर सकते हैं। मालूम हो कि इसके लिए नौ सितंबर 2023 से 28 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया चली थी। वहीं परीक्षा के लिए interview का आयोजन 27 नवंबर से 1 दिसंबर 2023 तक आयोजित किया गया था। बिहार में अयोध्या से भेजी जाएगी इक्यावन हजार रामायण प्रतियां। 22 जनवरी को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। इसको लेकर भारत की सीमा से सटे नेपाल में उत्सवी माहौल है। इसी कड़ी में बघा के वाल्मीकि आश्रम से अयोध्या करीब इक्यावन हजार रामायण की प्रति भेजी जानी है, जिसके लिए तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि वाल्मीकि आश्रम से अयोध्या जो रामायण की प्रतियां भेजी जानी है, उनमें सबसे अधिक नेपाली भाषा में अनुवादित भक्तिमय रामायण की प्रति होगी। इसको लेकर विश्व सनातन धर्म स्थापनार्थ मूल समिति की तरफ से घर घर जाकर रामायण की प्रतियां इकट्ठा की जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 22 जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के दौरान नेपाल में दिवाली मनाने की तैयारी की गई है। वाल्मीकि आश्रम व आसपास के क्षेत्र में दीपोत्सव मनाने के लिए तैयारियां तेज कर दी गई हैं। अब सरकारी धन दबाने वालों पर सरकार कसेगा शिकंजा। सरकारी धन, बैंक ऋण या राजस्व की राशि हड़पने वालों पर नकेल कसा जा सके और इनसे जुड़े मामलों का शीघ्र निपटारा हो सके, इसके लिए बिहार सरकार के द्वारा लोक मांग वसूली कानून में संशोधन करने वाली है। बता दें कि बिहार उड़ीसा लोक मांग अधिनियम उन्नीस में संशोधन के लिए राजस्व परिषद के अध्यक्ष विवेक कुमार सिंह की अध्यक्षता में एक बैठक आयोजित की गई, जिसमें सहकारिता विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह, परिषद के सचिव अनिल कुमार झा और उप सचिव संजीव कुमार समेत कई अधिकारी उपस्थित रहे। वहीं सभी प्रमंडलीय आयुक्त, जिलाधिकारी और एडीएम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जुड़े हुए थे। मालूम हो कि अधिनियम में संशोधन पर सुझाव देने के लिए इसका ड्राफ्ट पब्लिक डोमेन में डाला गया है। अच्छे सुझावों का समावेश संशोधन में किया जाएगा। शिक्षक नियुक्ति पत्र वितरण समारोह के लिए बदला पटना का रूट। कल यानी कि 13 जनवरी को बिहार की राजधानी पटना के गांधी मैदान में दोपहर 12 बजे से बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा में पास हुए अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बांटा जाना है। एसएमएस को लेकर पटना के कई रूट में बदलाव किए गए हैं और साथ ही सुरक्षा की भी पूरी व्यवस्था रखी गई है। बता दें कि गांधी मैदान के चारों तरफ ठेला, खोमचा, अवैध पार्किंग नहीं देने होंगे। ठाकुरबाड़ी मोड़ से गांधी मैदान आने वाले व्यावसायिक वाहन, ऑटो, ई रिक्शा को ठाकुरबाड़ी मोड़ से नाला रोड की ओर डाइवर्ट करने होंगे। गोलघर तिराहा बेली रोड से गांधी मैदान आने वाले टेम्पू, ई रिक्शा, व्यावसायिक वाहनों को गोलघर तिराहा से बुद्ध मार्ग में डायरेक्ट करेंगे। हालांकि एम्बुलेंस, अग्निशमन, मरीज वाहन या न्यायिक कार्य से जुड़े वाहनों के साथ अनिवार्य सेवा के वाहनों के लिए प्रतिबंध नहीं है। पुलिस लाइन तिराहा से गांधी मैदान की ओर आने वाले टेम्पो, ई रिक्शा आदि को पुलिस लाइन तिराहा से वापस राजापुर पुल की ओर डाइवर्ट कर देंगे। राजापुर पुल से गांधी मैदान की ओर आने वाले व्यावसायिक वाहनों को राजापुर पुल से ही डाइवर्ट कर दिया जाएगा। भट्टाचार्य चौराहा से गांधी मैदान की ओर आने वाले व्यावसायिक वाहन, टेम्पो, ई रिक्शा आदि को नाला रोड पीर मुहानी की ओर डाइवर्ट किया जाएगा। पुलिस लाइन तिराहा से गांधी मैदान की ओर आने वाले टेम्पो, ई रिक्शा आदि को पुलिस लाइन तिराहा से वापस राजापुर पुल की ओर डाइवर्ट कर दिया जाएगा। घूस लेते दारोगा को डीआईजी ने किया बर्खास्त। पुलिस अवर निरीक्षक प्रोमे मरांडी को पूर्णिया परिक्षेत्र के पुलिस उप महानिरीक्षक विकास कुमार के द्वारा सेवा से बर्खास्त कर दिया गया है। बता दें कि प्रोमे मरांडी को 17 जून 2022 को निगरानी के द्वारा परिवादी उबैदुर रहमान से कुल पैंतीस हजार रुपए रंगे हाथों घूस लेते हुए व्यवहार न्यायालय पूर्णिया के पश्चिमी गेट नंबर तीन के सामने चाय नाश्ता की दुकान से गिरफ्तार किया गया था, जिसके बाद उसे विशेष न्यायाधीश निगरानी भागलपुर के न्यायालय में प्रस्तुत किया गया था, जहां से न्यायिक हिरासत में केंद्रीय कारा भागलपुर भेज दिया गया था। ऐसे में बाईसी थाना में पदस्थापना के दौरान ही प्रोमे मरांडी की गिरफ्तारी हुई थी और गुरुवार को उसे बर्खास्त कर दिया गया। चौबीसवें सब जूनियर, जूनियर एवं सीनियर सकाय राष्ट्रीय प्रतियोगिता में बिहार ने जीते छह पदक। चार जनवरी से 6 जनवरी तक राजस्थान के जयपुर के ज्ञान विहार यूनिवर्सिटी में आयोजित हुई चौबीसवें सब जूनियर, जूनियर एवं सीनियर सकाय राष्ट्रीय प्रतियोगिता में बिहार के द्वारा उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हुए छह मेडल अपने नाम किए गए, जिसमें पांच कांस्य पदक तो वहीं एक रजत पदक शामिल है। बता दें कि बिहार के जिन छह खिलाड़ियों के द्वारा यह पदक हासिल किए गए हैं, उनमें हर्ष रंजन अंडर चौदह ओपन भार वर्ग कांस्य पदक, सुशांत कुमार अंडर अठारह लोबा अड़तालीस किग्रा कांस्य पदक, अंकुश कुमार सिंह अंडर अठारह के एक व्यक्तिगत रजत पदक, अंकुश कुमार सिंह अंडर अठारह ख्वांकी मिक्स डबल्स कांस्य पदक, कोमल जैन अंडर अठारह ख्वांकी मिक्स डबल्स कांस्य पदक और रमन कुमार अंडर अठारह लोबा बावन किलोग्राम कांस्य पदक शामिल है।
स्वच्छ सर्वेक्षण में पटना ने तेरह स्थान की लगाई छलांग। केंद्र सरकार के स्वच्छ सर्वेक्षण में बिहार की राजधानी पटना के द्वारा देश भर के 10 लाख से अधिक आबादी वाले 46 शहरों में से 13 स्थान की छलांग लगाते हुए अड़तीसवां स्थान से 25वां स्थान प्राप्त किया गया है। वहीं इसके अलावा कचरा मुक्त शहर के तौर पर पटना नगर निगम द्वारा किए जा रहे प्रयासों के कारण भी पटना नगर निगम को सम्मानित किया गया है। बता दें कि गार्बेज फ्री सिटी के लिए बिहार के पटना और सुपौल को वन स्टार की रेटिंग दी गई है। मालूम हो कि अभी तक राज्य के किसी भी शहर को स्टार रेटिंग प्राप्त नहीं हुई थी। वहीं इन सबके अलावा जल स्रोतों की सफ़ाई व्यवस्था में भी पटना को इस बार वाटर प्लस का अवार्ड मिला है। शहीद चंदन के परिवार से मिले IG Vikas Vaibhav. बिहार के नवादा के वारसलीगंज स्थित नारो मुरार गाँव के आतंकी हमले में शहीद हुए चंदन के परिजनों से मुलाकात करने के लिए बीते दिन आईपीएस ऑफिसर विकास वैभव उनके गाँव पहुँचे, जहाँ उन्होंने शहीद के परिवार वालों से मिलकर उनका ढांढस बंधाया और चंदन के बलिदान को नमन किया। उन्होंने इस दौरान कहा कि यह धरती धन्य है और माँ भी धन्य है, जिसके वीर सपूत ने देश की रक्षा के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया है। वहीं इस पर ट्वीट कर उन्होंने लिखा कि नवादा के नारो मुरार ग्राम पहुंचकर भारत माता के अमर सपूत शहीद चंदन जी के परिजनों से मिलकर मैंने अपनी संवेदनाएँ प्रकट करते हुए अपने स्तर से हर संभव सहयोग का आश्वासन दिया। अमर शहीद को नमन कर श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए मैंने उनके पिता से कहा कि राष्ट्र के प्रति सर्वोच्च बलिदान समर्पित करने वाले उनके पुत्र के कृतित्वों से उनका घर अब तीर्थ स्वरूप बन गया है। तीर्थ स्वरूप बन गया है। तेरह जनवरी को बिहार में यहाँ लग रहा रोज़गार मेला। अगर आप रोज़गार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें, कल यानी कि तेरह जनवरी को बेतिया के जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र के प्रांगण में श्रम संसाधन विभाग जिला नियोजनालय के तत्वावधान से रोज़गार मेला का आयोजन किया जा रहा है, जिसकी शुरुआत सुबह ग्यारह बजे से होगी, जो कि शाम चार बजे तक चलेगी। ऐसे में वो लोग जो इस रोज़गार मेला में भाग लेना चाहते हैं, उनका एनसीएस पोर्टल पर निबंधन होना अनिवार्य है। इस बारे में जिला नियोजन पदाधिकारी अंकित राज के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इच्छुक अभ्यर्थी नियोजक से जॉब के विषय में जानकारी प्राप्त कर अपना आवेदन और बायोडाटा जमा कर सकते हैं। वहीं अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए जिला नियोजनालय में दूरभाष संख्या शून्य छह दो पाँच चार दो नौ पाँच सात तीन सात पर हेल्प सेंटर बनाया गया है, जिस पर अभ्यर्थी संपर्क कर सकते हैं। बिहार की राजधानी में बनेगा हॉकी एस्ट्रो टर्फ मैदान। बहुत जल्दी बिहार की राजधानी पटना के राजेंद्र नगर स्थित फ़िज़िकल एजुकेशन कॉलेज परिसर में हॉकी एस्ट्रो टर्फ मैदान, football, athletics track, handball, basketball, volleyball और खो खो ग्राउंड का निर्माण किया जाने वाला है, जिससे कि राज्य के उन खिलाड़ियों को काफ़ी लाभ मिलेगा जो इस खेल से जुड़े हुए हैं या जुड़ना चाहते हैं। बता दें कि इसके लिए डिज़ाइन फाइनल कर लिया गया है और इस मैदान के निर्माण में कुल चौबीस करोड़ रुपए खर्च किए जाने वाले हैं। वहीं अब जल्द ही इस काम की भी शुरुआत कर दी जाएगी। मालूम हो कि इन सब के अलावा इस मैदान में एक बेहतर प्रशासनिक भवन भी होगा, जहां से सारे खेल की गतिविधियों को संचालित किया जाएगा। वहीं इस दौरान में आर्ची कॉरिडोर का निर्माण भी किया जाएगा। मालूम हो कि बनने वाले यह मैदान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तैयार होंगे।
स्वामी विवेकानंद जयंती है आज। सीएम नीतीश ने राष्ट्रीय युवा दिवस पर दी बधाई। आज यानी कि 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती है। उनका जन्म वर्ष अठारह में कोलकाता में हुआ था। ऐसे में आज के दिन को युवा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। ऐसे में आज स्वामी विवेकानंद की जयंती और युवा दिवस के अवसर पर बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा सादर नमन और बधाई दी गई है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा है कि स्वामी विवेकानंद जी की जयंती के अवसर पर उन्हें सादर नमन। स्वामी विवेकानंद जी की जयंती को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। मेरी ओर से युवाओं को राष्ट्रीय युवा दिवस पर हार्दिक शुभकामनाएं। सकारात्मकता एवं नई ऊर्जा से भरी युवा पीढ़ी राज्य एवं राष्ट्र के विकास में अहम भूमिका निभाती है। मेरा विश्वास है कि प्रतिभा के धनी युवाओं के सहयोग से बिहार विकास की राह में अग्रणी बनेगा। तेजस्वी यादव ने हाजीपुर के सदर अस्पताल में लिया ताबड़तोड़ एक्शन। बीती देर रात बिहार के उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव स्वास्थ्य विभाग का जायजा लेने के लिए हाजीपुर के सदर अस्पताल पहुंचे, जहां उन्होंने आधा दर्जन से अधिक सुरक्षा गार्ड को सोए हुए अवस्था में पाया। वहीं इस दौरान तेजस्वी यादव के द्वारा दवा काउंटर बंद रहने के साथ इमरजेंसी में ईसीसी मशीन नहीं रहने पर नाराजगी जताई। तेजस्वी यादव के आने के करीब बीस मिनट बाद सदर अस्पताल पहुंचे उपाध्यक्ष को फटकार भी लगाया गया। उन्होंने कहा कि चालीस से पचास डॉक्टर पोस्टेड है, जबकि रात्रि में मात्र तीन डॉक्टर ही ड्यूटी पर है। इसके साथ ही उन्होंने सुरक्षा कंपनी को ब्लैक लिस्टेड करने को कहा। मालूम हो कि इस दौरान तेजस्वी यादव के द्वारा निबंध काउंटर, दवा counter, emergency ward, surgical ward, OT, x-ray centre, dialysis centre, PICU ward, शिशु वार्ड आदि का निरीक्षण किया गया और कई दिशा निर्देश भी दिए गए। सीएम नीतीश का झारखंड दौरा टला। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar भी झारखंड दौरे पर जाने वाले थे। बता दें कि उनका यह झारखंड दौरा 21 जनवरी 2024 को होने वाला था, लेकिन अब उनका यह दौरा टाल दिया गया है। बता दें कि मुख्यमंत्री Nitish kumar इक्कीस जनवरी को रामगढ़ से जोहार यात्रा के जरिए जेडीयू के चुनावी अभियान का आगाज करने वाले थे, जो कि अब तीन फरवरी दो हज़ार चौबीस को किया जाने वाला है। मालूम हो कि इससे पहले सीएम नीतीश के द्वारा अपनी वाराणसी रैली को भी रद्द कर दिया गया था। दरअसल लोकसभा चुनाव को लेकर जेडीयू बिहार के बाहर से अपने चुनावी अभियान की शुरुआत करना चाहती है। इसको लेकर उत्तर प्रदेश, झारखंड और पश्चिम बंगाल में मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा रैली किया जाना है। भारतीय टीम के इस खिलाड़ी ने एमएस धोनी की सलाह को बताया जीत का महामंत्र। बीते दिन भारत और अफगानिस्तान के बीच हुए तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के पहले मुकाबले में भारत की जीत में शिवम दुबे और रिंकू सिंह के द्वारा बड़ी भूमिका निभाई गई। वहीं मैच के बाद रिंकू सिंह के द्वारा एमएस धोनी की सलाह को अपनी जीत का महामंत्र बताया गया। उन्होंने कहा कि मैंने पिछले आईपीएल में माही भाई से बात की थी, उन्होंने मुझे कहा था कि सिर्फ गेंद के अनुसार खेले और मैं सिर्फ वही करता हूं। उन्होंने कहा कि मैं बल्लेबाजी करते हुए ज्यादा सोचता नहीं हूं, बस गेंद के अनुसार खेलता हूं। मुझे नंबर छह पर बल्लेबाजी करने और खेल खत्म करने की आदत है। मैं इस काम से बहुत खुश हूं। मोहाली में हमने ठंड का मजा लिया, हालांकि फील्डिंग करते समय यह काफी मुश्किल था। मैं सिर्फ अपने आप से बात करने की कोशिश करता हूं। नंबर छह पर बल्लेबाजी करते समय मुझे ज्यादा गेंदें खेलने का या बहुत अधिक रन बनाने का मौका नहीं मिलता। यह बात मैं खुद से कहता रहता हूँ।
अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, तेरह जनवरी को शिक्षक नियुक्ति पत्र वितरण समारोह की शुरुआत कितने बजे से होगी? ऑप्शन ए दोपहर बारह बजे, ऑप्शन बी दोपहर एक बजे, ऑप्शन सी दोपहर दो बजे, ऑप्शन डी शाम पांच बजे। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दोपहर बारह बजे। अगला सवाल, बेतिया के जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र के प्रांगण में रोजगार मेला का आयोजन कब होने वाला है? ऑप्शन ए पंद्रह जनवरी, ऑप्शन बी चौदह जनवरी, ऑप्शन सी तेरह जनवरी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी तेरह जनवरी। अगला सवाल, BPSC द्वारा जारी किए गए Assistant Professor Computer Science परीक्षा में कितने उम्मीदवार सफल हुए? Option A 200, option B 202, option C 430, option D चार सौ उनतालीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 202। अगला सवाल, स्वामी विवेकानंद का जन्म किस वर्ष हुआ था? Option A 1860, option B 1861, option C अठारह option D अठारह इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अठारह अगला सवाल, केंद्र सरकार के स्वच्छ सर्वेक्षण में देश भर के 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पटना कितने नंबर पर है? ऑप्शन ए पच्चीसवां, ऑप्शन बी छब्बीसवां, ऑप्शन सी अड़तीसवां, ऑप्शन डी पैंतीसवां। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पच्चीसवां। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सदुल्ला पलवी, गोनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, उमेश ऋषिदेव, रवि कुमार राम, अनवर करीम खान, ऋषिकेश शाह, रमन कुमार, मदन कुमार मोहित, राजकिशोर महतो, नुन्नू गोलू कुमार, इंद्रिस अंसारी, अंजुम खातून, धनंजय कुमार, नौशद राजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बीते दिन हुए भारत और अफगानिस्तान के बीच पहले टी ट्वेंटी मैच में आपको किस भारतीय खिलाड़ी के प्रदर्शन ने सबसे ज्यादा प्रभावित किया? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए लिखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।